Hello guys, welcome back Sunil Autocar. So आज आप सभी के सामने पेश है Toyota Glanza, ये अपने सेगमेंट की बेहतरीन सी प्रीमियम हैचबैक कार। और अभी आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं Glanza का Base Model E को। तो आज इसी को प्रॉपर डिटेल में कवर करेंगे और साथ ही में बात करेंगे इस गाड़ी की सारी स्पेसिफिकेशन के बारे में। कहने को तो Base Model, बट आपको उसमें बेसिक मॉडल से मिलेंगे काफ़ी सारे स्टैंडर्ड फीचर्स। तो स्टार्ट करें अगर इसकी प्राइस रेंज है तो सिक्स लाख एटी सिक्स थाउजेंड से इसका एक्सरूम Base Model स्टार्ट होगा एंड टॉप मॉडल हो जाएगा टेन लाख के आसपास तक। यहाँ पे बेसिक वेरिएंट में देखेंगे व्हील कवर्स आपको दिए गए, इसी के साथ साथ इस तरह कुछ रिमोट सेंटर लॉकिंग की रहेगी जिसमें पीछे टोयोटा का लोगो एंड अंदर जाएंगे तो आपको चारों पाउंडर्स के कंट्रोल्स, एलईडी बैकलाइट्स, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे इसके इस बेस वेरिएंट के साथ। वेरिएंट्स की बात कर ले तो चार ऑफर किए जाएंगे, इसका base E, then S, G and V इसका टॉप मॉडल। ई को छोड़कर तीनों में आपको ऑटोमेटिक का ऑप्शन मिलेगा। सीएनजी में जाएंगे तो आपको एस एंड जी वेरिएंट्स में सीएनजी भी ऑफर की जाएगी। फ्रंट फेशियल की तरफ आएंगे, टोयोटा का लोगो, टोयोटा इंस्पायर्ड ग्रिल, एक स्लाइड यहाँ पर रहेगी क्रोम की। प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स का सेटअप आपको मिल जाता है इसका बेसिक मॉडल से, पीले वाले यहाँ पे रहेंगे, पार्किंग लाइट इंडिकेटर्स की सी में प्लेसमेंट। नीचे देखेंगे यहाँ पे क्रोम फिनिश, लोअर ग्रिल देखिए भाई साहब ना, जो फ्रंट बम्पर है काफी मस्कुलर सा लग रहा है ना, कार्बन फिनिश भी आपको दी गई है, नीचे प्रॉपर इंजन गार्ड वगैरह भी देखने को मिल जाएगा। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो वन सेवेंटी एक सौ सत्तर मिलीमीटर का आपको इस कार के साथ इसका ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाएगा। आगे की तरफ बढ़ेंगे, यहाँ पे इसका डुअल वाइपर एंड वॉशर की प्लेसमेंट। साइड से थोड़ा आपको Base Model का फील आएगा। ब्लैकआउट यहाँ पे रहेंगे इसके पूरे ओ आर बी एम्स, फेंडर पे आपको इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट, हैंडल वगैरह आपको मिलेंगे सारे मैट ब्लैक फिनिश में। बाकी व्हील कवर्स यहाँ पे लगे हुए हैं। एंड इस सेगमेंट में अगर आप दूसरा ऑप्शन ढूंढेंगे तो आपको Maruti Baleno, Hyundai i twenty and Tata Altroz जैसे आपको ऑप्शंस मिलेंगे। लेकिन भाई साहब अगर आप बड़े सा सर्विस एक्सपीरियंस लेना चाह रहे हैं तो आप जा सकते हैं इस कार के साथ। बाकी वारंटी वगैरह इस कार में वही आपको मिलने वाली तीन साल एक लाख किलोमीटर की, जिसको चाहें तो फर्दर आप पाँच साल के लिए आगे भी एक्सटेंड करा सकते हैं कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस देके। सो वारंटी वगैरह देखेंगे तो आपको मारुति से काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है इस कार के साथ। एंड रेड कलर में आप इसको देख रहे हैं, टोटल फाइव कलर ऑप्शन आपको इसमें मिलते हैं। तो सबसे पहले आपको दिखाएंगे साइड में यहाँ पे इसके स्टील रिम पंद्रह इंच इसके यहाँ पे दिए गए व्हील कवर के साथ। आगे डिस्क ब्रेक्स रहेंगे, पीछे ड्रम ब्रेक, टोयोटा का लोगो, टायर प्रोफाइल one eighty five sixty five के यहाँ पे रहेंगे। अपोलो के टायर्स आपको कंपनी ऑफर कर रही है। इतना यहाँ पे देखेंगे इसका ट्रैवल। एंड फेंडर पे आपको यहाँ पे Base Model में इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट देखने को मिलेगी। O R B matte black finish में मैनुअली एडजस्टेबल एंड फोल्डेबल देखने को मिलेंगे। ए पिलर वगैरह सेम बॉडी कलर। आप चलेंगे अंदर, उससे पहले हैंडल वगैरह देख लीजिए भाई साहब, चारों ही आपको मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिलेंगे। ये सब आपको Base Model का पे फील दिलाएंगे। बट अंदर देखेंगे तो डैशबोर्ड काफ़ी बेहतरीन से लग रहा है ना। ऑडियो सिस्टम में टच स्क्रीन भाई सब लगी, बाद में ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाएगा, डुअल टोन में पूरा डैशबोर्ड बेहतरीन से इसका केबिन। अभी बैठ के आपको दिखाएंगे प्रॉपर डिटेल में। ये वाले पिलर्स पिलर्स भी सेम है यहाँ पे बॉडी कलर। पीछे की तरफ इसका फ्यूल कैप फिलर, यहाँ से आप इसमें डलवाएंगे petrol. 37 litre fuel tank capacity देखने को मिलेगी इस कार की। एंड इस सीएनजी वेरिएंट्स में जाना चाहे तो उसका भी ऑप्शन रहेगा इस कार में। इसको करते हैं यहाँ पे बंद।
पीछे ड्रम ब्रेक्स रहते हैं, आगे डिस्क ब्रेक्स। एंड इसके बाद ये रहेगी इसकी बेहतरीन सी पूरी साइड प्रोफाइल। अगर यहाँ पे भाई साहब इसका टोयोटा का लोगो हटा देना, पूरा बेलेनो बन जाएगी। यही से यहाँ पे अंतर रहते हैं इन दोनों कार्स के बीच में। तो आपको भाई साहब कौन सी ज़्यादा पसंद आती है, मतलब Toyota Glanza की तरफ आप जाएंगे, मारुति बलेनो की तरफ, आप मुझे बताइएगा कॉमेंट सेक्शन में। कोलैबोरेशन दोनों का है भाई साहब काफ़ी तगड़ा सा। रियर से भी देखेंगे काफ़ी सही से लग रही देखने में। यहाँ पे हो गया टोयोटा का लोगो, लोगो हटा के सुजुकी का लगा दो भाई साहब बन जाएगी बेलेनो। ई बेस वेरिएंट है तो यहाँ पे उसकी बैजिंग एंड यहाँ पे एलईडी बैकलाइट्स आपको देखने को मिलेंगी इस बेस वेरिएंट के साथ, मतलब स्टैंडर्ड रहेंगी। भाई साहब बेसी मॉडल से आपको यहाँ पे देखेंगे डिफॉगर भी देखने को मिल जाएगा इस कार में। High mount stop lamp, integrated spoiler, पीछे की तरफ पावर एंटीना, इस साइड यहाँ पे देखेंगे Glanza की बैजिंग। बम्पर में दोनों साइड यहाँ पर रिफ्लेक्टर्स वगैरह हो गए, चार रहेंगे reverse parking sensor, same body colour इसका रियर बम्पर। नीचे का देख लीजिए इसका पूरा रियर सस्पेंशन सेटअप, यहाँ पे टोइंग का ऑप्शन, राइट साइड में इसकी ये एग्जॉस्ट पाइप। तो अब आइए आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस खोल के कैसा कुछ रहने वाला है इस कार में। यहाँ से खोलेंगे इसके टेल गेट को, तो वही आपको उसमें मिलने वाला है 318 लीटर का बेहतरीन सा बूट स्पेस, 318 लीटर का। पार्सल ट्रे हालांकि आपको नहीं मिलेगी, आपको लगवानी पड़ती बाद में। यहाँ पे अपना पूरा सामान वगैरह रख दीजिए, लगेज वगैरह जो भी आपके पास हो। सीट भी देख रहे हैं ना, सिक्सटी फोर्टी उसमें आपको फोल्डेबल देखने को मिल जाएंगी। स्टपनी वाला जो इसका टायर रहेगा स्पेयर व्हील नीचे यहाँ पे प्लेस किया गया है, ये देख लीजिए normal steel rim, same size आपको मिलेगा 15 इंचेस का। यहीं पे जैक टूल पाना वगैरह सारी चीज़ें, इधर भी स्पेस रहने वाला दोनों साइड। सो बूट स्पेस इस गाड़ी में आपको बेहतरीन सा मिलने वाला। बाकी सीएनजी वेरिएंट्स में जाएंगे तो भाई साहब टैंक लग जाएगा तो थोड़ा बूट स्पेस कम हो जाएगा इस कार में। चलिए इसको करते बंद, फिर चलेंगे कार के अंदर। उससे पहले बात करेगा इस गाड़ी के डायमेंशन के बारे में, तो आपको इसमें वही उनतालीस सौ नब्बे मिलीमीटर की इस गाड़ी के यहाँ पे लंबाई एंड 1745 एम एम की इसके यहाँ पे चौड़ाई विथ एंड 1500 मिलीमीटर की इस कार के यहाँ पे हाइट देखने को मिल जाती है। एंड व्हील बेस वही मिलेगा 2520 मिलीमीटर का। ग्राउंड क्लियरेंस मैंने आपको बता दिया 170 मिलीमीटर का रहता है इस कार का। बाकी देखने में भाई साहब नो डाउट काफ़ी बड़े से यहाँ पे इसका स्टाइल देखने को मिल जाएगा। कलर ऑप्शन आपका देख रहे हैं रेड, रेड के अलावा वाइट, ब्लू, ग्रे, सिल्वर, ये काफ़ी सारे कलर ऑप्शन रहेंगे इस कार में। तो आइए अब चलते हैं सबसे पहले इसके सेकंड वाली रो पे। यहाँ पे छोटा सा देखेंगे क्वार्टर ग्लास। तो सबसे पहले आइए यहाँ पे खोलते इसकी डोर को। डोर ट्रिम वगैरह देखेंगे पूरी डुअल टोन में यहाँ पे रहने वाली है। ऊपर की तरफ इसका डोर ओपनर ब्लैक फिनिश में, यहाँ पे पावर विंडो का कंट्रोल, नीचे देखेंगे बॉटल होल्डर, स्पीकर्स वगैरह लगवा लीजिए बाद में। लेआउट इस तरह रहने वाला है, इनके सीट्स का फैब्रिक की रहेंगी, सीट बेल्ट्स वाले यहाँ पे पॉइंट्स, फैब्रिक की सीट्स।
तो भाई अंदर बैठने के बाद इस तरह दिखेगा आगे का इसका यहाँ पे पूरा डैशबोर्ड का व्यू। तो भाई साहब ये ना पायनियर का यहाँ पे लगाया गया है। तो वैसे भाई साहब Base Model में आपको इतनी सारी चीज़ें मिली जा रही, देख रहे हैं ना, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल वगैरह हो गया, इसको चाहे तो आप यहाँ पे बाद में लगवा सकते हैं। एंड अब बात आती है भाई साहब स्पेस की, तो ये तो भाई साहब सीट है ज़्यादा पीछे वो वाली एडजस्ट। उससे पहले यहाँ पर देख लीजिए कोई भी आपको यहाँ पे रियर एसी वेंट्स वगैरह नहीं मिलेंगे इस वेरिएंट के साथ। 12 वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट हालांकि आपको यहाँ पे दिया गया है, तो अपना कुछ भी यहाँ पे बड़े सा फोन वगैरह या एक्सेसरी सॉकेट वगैरह लगा के कुछ भी चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पे अपना कुछ भी छोटा मोटा सामान रख लीजिए। अगर इधर वाली सीट पे आएंगे तब आपको दिखाते हैं।
ये लेग रूम नी रूम मतलब सही सा रहेगा। ये पूरा जब पीछे तक उतना था स्पेस, तो आराम से भैया यहाँ पे बैठ जाएंगे। पूरा जैसे आपको मिलता है ना मारुति बलेनो में स्पेस, सेम वही रहेगा डिक्टो। हैंडल वगैरह इधर का मैंने आपको पूरा दिखाई दिया था। इधर जाएंगे तो ग्रैब हैंडल वगैरह दिया गया है। ऊपर देखेंगे तो रूफ लाइट वही पीली वाली यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो ये चीज़ भाई साहब इस काफ़ी रिलायबल है मारुति के कंपेरिजन में। जो टोयोटा यहाँ पे लिखा हुआ ना, इस पर लोग ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। हालांकि भाई साहब मारुति भी टॉप चलेंगे क्योंकि वो भाई साहब कम मेंटेनेंस है, थोड़ा प्राइस से सस्ती रहती है। पीछे की बात करें तो ये देखिए भाई साहब बेसिक मॉडल से आपको यहाँ पे एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिल जाएंगे। एंड भाई साहब तीन तीन आपको दिए गए हैं। ये देख रहे हैं ना, एक छोटा यहाँ पे रहेगा, हालांकि दो बड़े यहाँ पे हेडरेस्ट रहते हैं। सीट बेल्ट वाले पॉइंट देखेंगे तो तीन ये भी आपको देखने को मिल जाएंगे। सीट भी भाई साहब आपको फोल्डेबल मिलती है सिक्सटी फोर्टी रेशियो में। छोटा सा वहाँ पर रहेगा इसका क्वार्टर ग्लास। तो आराम से भैया बैठ जाइए यहाँ पे इस गाड़ी के अंदर। Base Model लीजिए, थोड़ा सा पैसा लगा के इसको मॉडिफाइड कराइए, उसके बाद आराम से चलाइए इस कार को। तो ये सब आपने देखा ना। अब चलते हैं आगे ड्राइवर साइड की तरफ, वहां से पूरा देखते हैं और क्या कुछ रहेगा इस कार में। डोर्स में यहाँ पे चाइल्ड लॉक वगैरह भी दिया गया है, हैंडल वगैरह आपको सारे यहाँ पे मिलेंगे मैट ब्लैक फिनिश में। लेकिन भाई साहब ये देखिए बेसिक मॉडल से आपको बड़े से यहाँ पर रिमोट सेंटर लॉकिंग की मिलेगी, जहाँ पे लॉक अनलॉक के बटन देखने को मिल जाएंगे। अब खोलेंगे सबसे पहले इसकी डोर को, तो डुअल टोन में पूरा यहाँ पे डोर पैनल मिलता है। चारों यहाँ पे रहेंगे पावर विंडोज के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक का बटन, ये इसका डोर ओपनर, नीचे स्पीकर्स वगैरह बड़े से लगवा लीजिए। यहाँ पे दिएगा बॉटल होल्डर। ये थोड़ा सा आपको फैब्रिक टच यहाँ पे मिलता है इनकी डोर। अंदर का ये इसका रहेगा पूरा डैशबोर्ड का व्यू। सीट्स वगैरह सारी यहाँ पे फैब्रिक की। हाइट एडजस्टमेंट का तो भाई साहब नहीं, सीट रिक्लाइन का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। नीचे जाएंगे तो इसके मैनुअल ट्रांसमिशन के एबीसी पैडल साइड में वहाँ पर रहेगा इसका dead pedal and fuel lid opener वाला यहाँ पे दिया जाएगा। बाकी यहाँ से अपना बोनेट वगैरह खोल सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको मिलता है इस पे जहाँ पे अपना कॉइन्स वगैरह कुछ भी छोटा मोटा सामान और रख सकते हैं। ट्रैक्शन कंट्रोल भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ आइडियल स्टार्ट का बटन, यहाँ पे हेडलैम्प रजिस्टर वाला स्विच। तो अब आइए लगाते इसकी चाबी को, फिर बैठते कार के अंदर। सो गाइस अभी आ चुके हैं यहाँ पे भाई साहब इसके Base Model के अंदर। सबसे पहले देखिए यहाँ पे मिलेगा टोयोटा का लोगो। ऑन करेंगे इसके इग्निशन को, ये भाई साहब पूरा एनालॉग आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, इस साइड यहाँ पे इस कार पे मीटर, इधर स्पीडोमीटर 220 के यहाँ पे मार्किंग, बीच में इसके हमारी स्क्रीन, मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले। तो इसकी जो भी आपको इन्फॉर्मेशन देखनी हो ये यहाँ पे टॉगल रहेगा ना, इसको यहाँ से प्रेस करते जाइए तो देखेंगे रेंज वगैरह दिखा रहा है उन्नीस किलोमीटर की। बाकी यहाँ पे एवरेज वगैरह दिखा रहा है सेवन पॉइंट सेवन का भी जब गाड़ी खड़ी है। एंड ये सारी चीज़ें ट्रिप एवरेज माइलेज वगैरह देख सकते हैं, आउटसाइड टेम्परेचर, वहाँ पे टाइम वगैरह सारी चीज़ें आपको दिख जाएंगी इसके हमारे स्क्रीन में। स्टीयरिंग व्हील में मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे टाटा का लोगो। बाकी भाई साहब Base Model है तो यहाँ पे पूरी प्लेन से रहेगी, कोई भी आपको माउंट कंट्रोल्स देखने को नहीं मिलेंगे। बाद में चाहें तो ये इस तरह बढ़िया से लगवा सकते हैं म्यूजिक सिस्टम वगैरह अपने हिसाब से। तो फ्लैट बॉटम आपको मिलेगी यहाँ पे इसकी पूरी स्टीयरिंग व्हील। इस साइड यहाँ पे इसके हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स, यहाँ पे जाएंगे वाइपर्स के कंट्रोल्स, एडजस्टमेंट यहाँ पे चेक करें तो ये आपको यहाँ पे टिल्ट एडजस्टेबल देखने को मिल जाएगी इसकी स्टीयरिंग। इसको कर देते हैं यहाँ पे फिक्स।
तो ये भाई साहब आपने देख लिया, इधर दिया गया जिससे क्या कर सकते हैं, हाँ। इधर से अपना ट्रिप वगैरह देख सकते हैं, उधर से और सारी चीज़ें देख सकते हैं, दोनों टॉगल बड़े से वर्क करेंगे। अब आते हैं इसके डैशबोर्ड की तरफ। ये देखिए भाई साहब तीन टोन में, तीन टोन में कैसे, ये तो भाई साहब एकदम पूरा मैट ब्लैक फिनिश टाइप का आपको दिया गया ना। यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक फिनिश का यूज देखने को मिलेगा, बाकी बीच फिनिश थ्री टोन में हो जाएगा इसका पूरा डैशबोर्ड। ऊपर यहाँ पे आएंगे तो ये भाई साहब पूरा से खाली पाइनियर के यहाँ पे लगा दिया गया बड़ा सा ये टच स्क्रीन। टच स्क्रीन के भाई साहब एक तरह से ऑडियो सिस्टम है जिसमें आपको ब्लूटूथ यूएसबी ऑक्स वाली कनेक्टिविटी मिल जाएगी। ये भाई साहब है, यहाँ से वॉल्यूम वगैरह इस तरह अपना सिस्टम इसको ऑपरेट कर सकते हैं। ये देखिए, हाँ तो अभी यहाँ पे देखेंगे radio, Bluetooth and Spotify, iPod, aux, ये सारी कुछ आपको इसमें कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएंगी। तो इसको भी यहाँ पे भाई साहब म्यूट कर, ये तो आपने देख लिया यहाँ पे इसका भाई साहब जो लगाया गया बाद में। एंड इसी के साथ चाहें तो यहाँ पे भाई साहब पूरा बड़ा सा आप लगवा सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी यहाँ पे लगवाना हो, टच स्क्रीन वगैरह या ऑडियो सिस्टम वगैरह। हज़ार लाइट का स्विच यहाँ पे रहेगा। ब्लैक फिनिश में इसके पूरे एसी वेंट्स पाइनियर के लगाए भाई साहब, जैसे यहाँ पे इग्निशन ऑन करते हैं ना तो ये देखिए इस तरह आपको देखने को मिल जाएगा इसका इग्निशन। नीचे आएंगे, ये बेसी मॉडल से बढ़िया से आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको ऑफर किया जा रहा है। तो ये चीज़ जैसे आपने बलेनो में देखा ना स्टैंडर्ड, उसी तरह आपको देखने को मिलेगी जो बेसिक मॉडल से आपको ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पे इसके सारे कंट्रोल्स हो गए, बारह वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट हो गया, यहाँ पे स्पेस वगैरह एंड दो ग्लास होल्डर्स। फाइव स्पीड इसका मैनुअल ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन रहेगा। बाकी सीएनजी भी आपको मिलती है भाई साहब, जिसमें जाना चाहे बड़े से स्विच कर सकते हैं। हैंड ब्रेक वगैरह, तो ये आपने देख लिया इसका पूरा यहाँ पे सेंटर कंसोल। ग्लव बॉक्स रह गया था, इसको भी देखिए यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह कुछ भी सामान रख सकते हैं। ये जो यहाँ पे लगाया गया ना बाद में, तो भैया यहाँ से अपनी पेन ड्राइव वगैरह लगा सकते हैं, जिसका पूरा सिस्टम यहाँ पे ग्लव बॉक्स में कर दिया गया है। ऊपर आएंगे तो मैनुअली एडजस्टेबल इसका I R V M, यहाँ पे सनवाइजर देखेंगे प्लेन आपको दिया गया है। और भाई साहब माइक, ये देखो थोड़ा एंटिक यहाँ पे लगाया गया ना, आफ्टर मार्केट मतलब जो बाद में काम होते हैं ना, जैसे शोरूम से भले ये लगा हुआ है, तब इसका जुगाड़ भाई साहब क्या होता है, वैसे कंपनी फील्ड में सब कुछ आपको इनबिल्ड मिलता है बड़े तरीके से। तो यहाँ पे क्या होगा, ये चीज़ यहाँ पे लगा दी गया माइक, वहाँ पे पेन ड्राइव वाला हो गया, तो ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। ये मैंने दिखा दिया था ना इधर सनवाइजर, ये भी प्लेन सा रहेगा। सो यही था भाई साहब यहाँ पे Toyota Glanza के Base Model का अंदर का डैशबोर्ड एंड इंटीरियर। आपको कैसा लगा आप मुझे बताएगा कमेंट सेक्शन में। रिलायबिलिटी तो भाई साहब रहती है, हालांकि ये भाई साहब कोलैबोरेशन है मारुति एंड टोयोटा का, जिसमें आप Glanza लीजिए या भाई साहब लीजिए बलेनो, मतलब सिमिलर रहती है, बस लोगो यहाँ पे चेंज रहता है। चलिए हम निकलेंगे गाड़ी के बाहर, फिर बात करेंगे इसके engine spec, pricing and features के बारे में।
सो यही था इस कार का पूरा डैशबोर्ड। अब सबसे पहले निकालते हैं भाई साहब इसकी चाबी को। Base Model को तो आपने देख लिया, टॉप में जाएंगे ना तो वहाँ पे आपको भाई साहब heads up display, 360 camera, 6 airbag से काफी सारे फीचर्स और भी वहाँ पे ऐड हो जाएंगे इस कार में। और अब बात करें अगर इसके इंजन स्पेक की, तो ये आपका देख रहे हैं पे 1.2 लीटर का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन ऑप्शन, जिसमें आपको 88 bhp की पावर, 113 एनएम का टॉर्क, समथिंग 22 केएमपीएल का माइलेज मिल जाएगा इस कार के साथ। सीएनजी में जाएंगे तो वहाँ पे आपको पावर फिगर थोड़ी कम मिलेगी, उसमें आपको 76 bhp की पावर, 98 एनएम का टॉर्क मिल जाएगा, समथिंग 30 का माइलेज इस कार के साथ। अब फाइनली बात की जाए अगर इसकी प्राइसिंग के बारे में, जो आपका Base Model E देख रहे हैं मैनुअल ट्रांसमिशन में जो सिर्फ आता है, तो ये आपको पड़ेगा छः लाख छियासी हज़ार एक्सशोरूम, सात लाख बयासी हज़ार के आसपास जाएगा on road Lucknow. Safety features में आपको इस कार में ABS, EBD, dual airbag, reverse parking sensor, speed alert system, seat belt warning, traction, ESP, ये काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं इस कार के साथ। तो यही था आज का हमारा वीडियो Toyota Glanza पर। अगर आज का हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।